पीले दात वाली बहू रंजना कब्भी ब्रश नहीं करते थी उसे कितनी बार उसके माबापने डाटा लेकिन उसका कोई असर उस पर होता ही नहीं था जिस कारण से उसके दात पीले पीले हो जाते हैं शादी के बाद अरा बहू वैसे तो तुझ में कोई कमी नहीं है पर तेरे दात दात इतने पीले कैसे हैं बेटा कैसे मतलब कुछ सरजरी थोड़ी न कराई है वो तो क्या नाम में ब्रश नहीं करती थी तो पीले हो गए अब क्या करो आप कहे तो लाल करवालो या फिर काले यार ये क्या है क्यों मा से लड़ रही हो लड़ रही हूँ अरे मैं लड़ रही हूँ या ये बूल रही है कि दात पीले है पीले अरे तपस्या थोड़ी ना किया है इन्हें पीले करने के लिए बगाइदा ब्रश नहीं किया है बिस साल तक तब जाकर ची कैसे बात कर रही हो ये उस वक्त तो पीले नहीं थे जब हम लोग तुम्हें देखने आये थे अरो तब साफ करवाली आ होगा डेंटिस्ट के पास जाकर अब देखो क्या से पीले पीले लग रहे है लंचना सास की तरफ कुस्टे से देखती है फेर शुरू हो गई पीले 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 अरे पीले तो तब भी थे जब मेरे हाथ का रसगुला उड़ा उड़ा कर खा रही थी और बोल रही थी लड़की नहीं गुणों का खजाना दे रहे भाई साबा खैट अब बुलुक करते भी तो क्या करते पीले दाथ वाली बहु पल्ले पड़ी थी तो जेलना तो था ही एक दिन किर्टन में रंजना गाना गा रही थी अरा कामला बहान मा का द्वारा या तो सब शुद्ध हो कराते हैं फिर अपनी बहु को ब्रश भी नहीं कर राती तुम दूर से पीले पीले दाथ भक्ती में बाद आउट पन न कर रहा है अरे कोई दो साल के बच्ची थूड़ी ना लेकर आई हूँ मैं बहु बनाकर अच्छी खासी लड़की है अरे कैसे करवाओ ब्रश ये तो उसे खुद करना चाहिए न अब माबाप तो इसके जैसे तैसे निपता दिये ये नहीं सोचा कि सास कैसे संभालेगी सास बहु को लेकर घर आ जाती है लेकिन सोच लेती है कि आप इसे लेकर कहीं नहीं जाएगी अगले रोज बख कहती है अरे क्या हो गया मंदिन नहीं जाना क्या किर्टन का वक्त हो रहा है मेरी मधरवाणे से कानाजी जागते ही और सोते हैं आप तो जानती है ना उनकी भक तुनके गाने पर नाच रही थी आप और आप बोल रहे हैं कि तप्या ठीक नहीं लग रही अरे भक्ती में मन लगा लो सासुमा उपर जाना है क्या मूँ दिखाऊगी आप हाँ सास को बहु की बात पर गुस्सा आजाता है मैं क्या मूँ दिखाऊँगी इसकी चिंदा तो नावा कर समझी अपने मूँ की चिंदा कर जो यह पीले पीले दात लेकर हर जगर पहुंच आती है पता है लोग कितना मजाग बनाते हैं ना जी ना मैं नहीं जाना कहीं तेरे साथ तो यह बात है कोई ना मत जाओ मैं अपने कमरे में ही बैठ कर भक्ति कर लूँगी उपर वाला दात थोड़ी ना देखता है मन देखता है बाव ना देखता है और अरा बस बस तू सब कुछ दिखा बस यह सफेद चमकदा दात ना दिखाना किसी को है जा यहां से बहु को स पास की बात का कोई फर्त नहीं पड़ता वो तो जैसी थी वैसी ही रह जाती है सुबह नहा कर किचन में खाना बनाना फिर खाना खाना किर्टन भजन करना और सो जाना एक दिन माजी मैं सहल की घर जा रही हूं शाम को लेट आउंगी हो हो तो जाना मैंने कौन सा तिरी आर् नहीं है गर पर बैध कर रंजणा सहल की घर जाती है जहां वो पार्टी में जाने की तयारी कर रही होती है आरे शिखां कहा जाने की तयारी कर रही है में गलत वक्त पर आ गई क्या? अरे नहीं यार उन तो सही वक्त पर आई है मैंने ये साड़ी और जूलरी निका लिए यार शाम को इनके ओफिस के एक पार्टी में जाना है बताना कैसा लग रहा है ये सब नहीं यार इस ट्रेस के साथ तो वो वाले जूलरी अच्छी लगेगी हाँ हाँ सही बोल रही है मैंने ध्यान ही नहीं दिया बसे तो हमेशा से मस्ट फैशन सेंस रखती है तो तो बड़ा जाती होगी ना पती के साथ पार्टी में रंजना कुछ नहीं भोलती बस सोचती है कि यार काशी बात सही हो जाती पर मैं क्यों नहीं जाती पार्टी में, क्या इन लोगों की कोई पार्टी होती नहीं होगी रजना घर आती है और रात में पती से सवाल करती है एक बात बताईए, आप मुझे किसी पार्टी में क्यों नहीं ले जाते क्या आपकी यहां ओफिस में पार्टी नहीं होती पती बिचेरा क्या कहता कि दाथ पीवे हैं तुम्हारे इसलिए आरे कोई पार्टी होती नहीं हम लोगों के ओफिस में तो कहां से लेकर जाओं और मार्केट, मॉल, कहीं वीकेंड घूमना, कहीं तो अरे यार, सारे हफ़ते में एक चुट्टी मिलती है तो सुचता हूँ क्या आराम ही कर लो, क्यों? रंजना मन मारके रह जाती है पहले कभी सास के साथ मंदिर जाया करती थी लेकिन वो भी सास ने ले जाना बंद करती है घर बैठी बैठी रंजना बूर हो जाती है तब ही उससे आइडिया आता है और हूँ पाई के जाने का सोचती है सासु मा, दो दिनों के लिए मम्मे के गर जा रही हूँ अच्छा ठीक है, आराम से जा और हाँ, मा से कुछ अच्छी आदत सीख कराना कि क्या से शरीर के हर बाग कितना दाथों के सफाई भी ज़रूरी होती है समझी शुरू हो गई ना वो लोग आपकी तरह नहीं है कि छोटी छोटी बाद का बतंगड बना दे उन लोगों के लिए मै माईने रखती हूँ ना कि मेरे पीले पीले दाथ रंजना मा को बिना बताए उन लोगों को सफ्राइज देती है लेकिन जैसी ही वो दरवाजे पर पहुचती है अंदर देखती है कि घर वाले कहीं जा रहे होती है अब मा काश रंजना दिदी के दाथों वाली प्रॉब्लम नहीं होती तो वो भी हम लोगों के साथ चलती ना बुआ जी की बेटी की शादिवे हाँ बेटा लेकिन अब उसे कौन समझाए क्यों उसको उसके पेले दाथ नहीं दिखते लेकिन उसके आसपास की लोगों को कितना इंबरेसिंग फील कराते है मुझे तो कितनी बार उसके स्कूल की टीचर ने शिकायत की कि उसके साथ कोई लड़की बैटना भी नहीं चाती और नाहीं कॉलेज में कोई उससे बात करना चाता था लेकिन पता नहीं क्यों उससे ये बात समझ में ही नहीं आती कोई कमी नहीं उस लड़की में बस यही के दाथ पिले है वो तो भला हो जीजाजी और उनकी मा का जो दीदी को जैसी है वैसे ही रखा हुआ है रंजना को अपने घरवालों की बात सुनकर बहुत दुख होता है वो सोचती है कि वो क्या करे लेकिन फिर वो सीधा डेंटिस्ट के पास जाती है अपने दाथ चमकाती है और कसम खाती है कि वो रोज ब्रश करेगी अर क्या हो गया तुम तो दो दिनों के लिए गई थी ना पर कोई ना अच्छा है चलो आ गई तो रेंजना सास के सामने आकर खड़ी हो जाती है और पूरी स्माइल करती है उसके चमकदार दातों को दिखाती हुई माह मुझे माफ कर दीजिए मैंने आप लोगों को बहुत एंबरिसिंग फिल करवाया मैं आज से रोज ब्रश करूँगी झाल मैंने आप लोगों कर्या नहती है